यहां बुरी जी आप आलिम हैं नहीं सना दियापता आलिम नहीं है आली बेल में पड़ाई कर रहे हैं जी जी आप किसी मस्जिद मदर्शाव अगेरा में पड़ाई कराते हैं क्या नहीं जी जी देखें आप जो भी कर रहे हैं खुशी लगती है प्राइवेटली सुनने में वह प्रोड भी फील होता है लेकिन कुछ दो तकरीर डिबेट्स आपके मैंने सुना जिसमें आप कुछ क्या बोलते हैं उसको मेरी उर्दू अच्छी नहीं है उर्दू पड़ाई नहीं क जो आप इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता कि मैं समझता हूं अभी तो आपके फालोवर तकरीबन हजार के करीब हैं और आगे जाके हजारों लाकों में हो जाएंगे खास करके यूटूब की बात में कर रहा हूं तो बस यह मेरा कंसर्म है आप इसको स अगर आप सही हैं तो मुझे बता भी सकते हैं जी बिलकुल आपका मश्वरा असरा आखो पर खालोग अच्छा अंदाज में मश्वरा दे तो कोई हरती बात नहीं है मारी इस्तला करें जी अगर लिगो सदाव सकते हैं जी और मेरा वो तो खैर छोड़िये आप तो बहुत जानते हैं तो आप बेटर मुझे समझें जो ऐसा अगर हम लोग टेलिफोनी डिबेट करने लगेंगे ये खास करके जो हनफी मजब के लोग हैं जो मेजारिटी हैं इंडिया के अंदर तो इसमें एक दरार नहीं पैदा होगी आहले हदीश और दिगर दूसरे मजबों के सा जैसा के शाफ होगी है दिबेट करने में दरार क्यों पैदा होगी ये कूंसी बात है बताए तो बात करते करते होगे हैं तो अकल को आप ये भी बोल दोगे कि दावत का काम करने में भी दरार पैदा होती है तो मत दो नहीं ऐसी बात नहीं है तो हीद की दावत देने में द को लेना देना नहीं है तो बस डिबेट का भी वोई उस्वूल है ना जी जी बैट का मकंत भी तोहीद की दावत ही है जी बिलकुल सही है बस ये ही मेरा कंसर्ण है कि बाखी आप माशाओला आएज दे क्या होता बनते हो ना, तो मुकलित की नजर में आप मुनाजिर बन जाते हो, आप मुच्टाहिद बन जाते हो, आप मुधिस बन जाते हो, क्यों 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 क्य लेकिन अगर कोई उसके मुकाबले में कोई बात पेश करें तो मज़ा आए लेकिन मेरा ही मानना है कि आदमी एलेदीस बनता है तो फॉरन मुकलिबी उसे मुनाजिर समझ लेते और उसे उसी अंदाज में कुफ्तुगू करते हैं और फिर वो हमेशे चैलेंज करते हैं आओ हमारे आलिम से बक्त करो क्यों? वो उसे बस क्यों नहीं करो? क्यों? क्योंकि वो आपका लवल अगर चाव आलिम नहीं हो य हो उसके बावजूद भी अपने मुफ्ती और आलिम से कुफ्तुगू करने की आपको दावत देते यानि आपका डिवल डायरेक्ट मुब्ती आलिम मुधिस मुच्छीट वाला हो जाता है और आदमें ऐले अदिस होते के साथ ही मुझजिर ही होता है मुझजिर का क्या मतलब है मुझजिर पुलते हैं मुझजरा करने आमने सामने बात गृटरू को करने वाले को अब चुब के ये टेकनलोजी का जमाना आप आडियो रिकॉर्डिंग आ गई ये तो ये बहतर रास्ता है जी बिल्कुल बिल्कुल मैं आसान रास्ता है आसान भी है और जो लोग इसे गलत समझते थे, गलत केते थे, लोकडाउन में आके उन्हें अपनी राए बदलना पड़ी, क्यों? आप तो सब बंद हो गया अप दावाद का गाम केसे करोगे, घर बेटे आदमी केसे करेगा, अभी तो मज़्धी तो भी लोक कर दी गई, जुमा होता था वो भी लोक कर दिया गया, दावाद से तो मुचोराई के कर नहीं सकते, घर से बहार ही नहीं निकल सकते, तो आपके पास आसान आप्शन क्या है? तो हमने इस राह को चुना था जिन लोगों ने एतराज किया हसद में, जलन में, आज उन्हें हमारी इन बात को मानना पड़ जिन वाद लोग है, आपकी बात नहीं करो में, बात लोग है, जब बिचारों को हसद में, जलन में कुछ नहीं मिलता, तो बेतों के इतराजाद उठाए ले आते हैं, जिसका तालोग इतला से तो होता नहीं है, दिल की बढ़ास निकलने से होता है, तो जोराज अधिट क्य होता है ना, कि हाँ, उसमें क्या होती है, कि बहुत जजबाती गुत्तवू होती है, तो जजबात में आने की वज़ेशा आदमी बात दफ़ा हमेशा नहीं, जो लोग हमेशा करते हैं, उनकी ताइद नहीं करता हैं, जो बात दफ़ा इंसान है, बात दफ़ा उसे सक्त कलाम भी कर में दिता सब्सक्राइब करने पर इंदेटा है। पर नामिंड हों से देखता ही नहीं और दूसरे पर करने बैठ जाते हैं। उन्हालाद को भी समझता नहीं है, यह जो हालाद उसके साथ बने हैं, कभी मेरे साथ बन जाए, जब उसके साथ बन जाएंगे ना, तो उससे जुना जादा हो और शित्यत इक्तियार कर लेगा, आपका मश्वरा है, और नेक मश्वरे पर तो बिलकुल अमल किया जाएगा, उ अलगी रास्ता मेरा मतली मौड आपका मालूम है, कि यह चीज पहले सदियों से पाई जाती, जैसे हमारे असलाफ के जमाने से पाई जाती है, किसी ने नहीं चुना और मैंने चुना, तो अलग रास्ता कहते हैं, यह चूंकि टेक्नलोजी है, और आज ही मार्केट में आई, अभी मार्केट में आई, यह चंद सालों में मार्केट में आई, तो इस टेक्नलोजी को सबसे पहले यूज करने वाला आप कह सकते हैं, जैसे वीडियो, अब वीडियो में बयान देना है, तो अब यह कोई अलग रास्ता तो नहीं है, आपको बोल तो कोई मोधिस में वीड मेरा अलग रास्ता चिनने का मतलब है कि लोगों को समझाने का तरीका जो डिबेट के जरिये से, पहले तो आई समय होता था, नहीं नहीं डिबेट तो हर जमाने में रही, अंबिया के जमाने में भी रही है, और पहले तो बाकाइदा, यह हमने इस लिए चुने, यह आतान ह कि आप टेंशन से टेंशन वाले टॉपिक जैसे करबा लगा मतला है, नहीं वही मुझे बहुत अच्छा लगा आपना, यह नहीं इसके पहले इसके पीछे पीछे, इसके पीछे बहुत सारे तफसिल मुझे समझ में आ गई, और मुझे आप लास्ट एक वीडियो आपका, आडियो रेकॉर्डिंग मैंने सुना, जो क्यों ऐसा इतरास करते हैं, आपका यह टॉपिक और यह एंगल भी मुझे बहुत अच्छा लगा लगा, आपने बताए कि यह इसलाम, इसलामी हुकोमत और इसलामी हुकुमरान को खासकर के तवहीद परस, इनको कमज़र करने के आडियो अटेक ऐसे तरीके से ही होता है, आपका यह इसको समझता नहीं है, यह बहुत अच्छा लगा मुझे, जी, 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 तो मैं जो बोलना चाहरा था, इसके पीछे हिकमत क्या है, बस यह बस ऐसा नहीं है कि मैं ही समझज़़ार हूं, बाकी लोग नहीं है, बस यह तबते रिकिस्तान में पहली बून गिरी है, यह हिम्मत चुर्ण, तब इस टेक्नलोगी को इस्तेमाल करने में, आलहमदो लोग ने हमको नहीं टौपिक गया, हमसे काम ले लिया हम लोग लोग लगार हैं, लोग लेकिन इसके पीचे बहुत सारी चीजें थी, जी जी, का टॉपिक मैंने बताया आप इस से रूबरूट मुनाज़ा करने जाएंगे इतने वसी दलाईर इतनी वसी बाते हैं कि एक मुनाज़रे में तो फैसा होगा भी नहीं जी जी और इतना जजबाती होता है कि जगड़ा होने का पूरा चांस है और पहले मुनाज़रों में आप देख चुके हैं कि स्टेज लगते जगड़े होते थे पुलिस को केंसल कराना पड़ाता था मुनाज़रा एक टेंशन माला मावल बन जाता था आज ऑडियो रिकॉर्डिंग से आप उस तारी बाते घर बैठे कर सकते हैं अवाम घर बैठे सुन सकती है और कोई कितना भी न अब बड़े नुक्षान से बहतर चोटा नुक्तान है या बड़ा नुक्तान? आपके लूबर हो आके मुनाज़रा किया उसमें एक हजार लोग आपके दुशमन बन गये और आपके अज़ार करे कोन सा नुक्तान बहता रह रहे? अधिस हमें बताथी कि बड़े नुक्तान से चोटा नुक्तान बेता रहा है। के बुनियाद पर ही हो सकता है, इसके सिवा नहीं हो सकता है। कभी जुमा में आएगा, तो उसमें यहीं बताए जाएगा, इंशालला तोहीद जो है, वो यहीं है, इसका बुनियादी मक्सद यह है कि तोहीद से ही मुसल्मान एक हुए थे, उनमें इत्याद काइम हुआ था, बाकी और किसी चीज सरा आप इत्याद काइम नहीं कर सकते थे होगा भी नहीं, आरजी तोर पर आपको लगेगा क्यों जो मुस्त हीद काsheet है, किसी ने कोई सियासी पारिटी बना लिया, किसी ने कोई मश्ड़क बना लिया, मुस्त हिदा कोता है, तो यह सब आरजी होता है, इससे वो रिजल्ट आई ही नहीं सकता जो तोहीद से आएग इक्तिलाफ हमेशा बागी रहेगा तोहीद ही आजिक एक्तिलाफ को फतम कर सकती है जी मैं समझता हूँ कि आप ये चंद सवालाफ जो फ्रिक्वेंटली पुछते हैं ना ये मुकलिद लोग जो फालोवर्स ब्रेंट फालोवर्स हैं इमाम अब अनिफा के इमाम शाफ़ई के ये कुछ सवालात आप बनाएं तो कुछ नार्मल लोग भी आप जैसे इसमें लोगों से जवाब दे सकते हैं मेरे खाल में हलो हलो